C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा आठ की गणित की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। ये है अध्याय आठ, राशियों की तुलना। आठ दशमलव आठ, दर का वार्षिक अथवा अर्धवार्षिक संयोजन। शायद आप जानना चाहेंगे कि दर के बाद वार्षिक संयोजन क्यों लिखा हुआ था। क्या इसका कोई अर्थ है? अवश्य ही इसका अर्थ है, क्योंकि हम ब्याज की दर का अर्धवार्षिक अथवा तिमाही संयोजन भी कर सकते हैं। आइए हम समझते हैं कि यदि ब्याज का वार्षिक अथवा अर्धवार्षिक संयोजन किया जाए तो सौ रुपए के ब्याज में कितना परिवर्तन होगा। जब ब्याज वार्षिक संयोजित ना हो तो समय, अवधि और दर। वह समय अवधि जिसके पश्चात प्रत्येक बार नया मूलधन बनाने के लिए ब्याज को जोड़ा जाता है, रूपांतरण अवधि कहलाता है। जब ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित किया जाता है तो एक वर्ष में प्रत्येक छमाही के दो रूपांतरण अवधि होती है। ऐसी स्थितियों में अर्धवार्षिक दर वार्षिक दर की आधी होगी। यदि ब्याज को तिमाही संयोजित किया जाए तो क्या होगा? इस स्थिति में एक वर्ष में चार रूपांतरण अवधि होंगी और तिमाही दर वार्षिक दर का एक चौथाई होगी। पृष्ठ संख्या एक सौ उनतालीस। यहाँ पर एक सारणी बनी है। सारणी में दो स्तंभ हैं। पंक्ति एक, P बराबर है सौ रुपए और दस प्रतिशत वार्षिक दर। P बराबर है सौ रुपए और दस प्रतिशत वार्षिक दर पर। पंक्ति दो पर ब्याज का संयोजन वार्षिक समय अवधि एक वर्ष है। ब्याज का संयोजन अर्धवार्षिक समय अवधि छह महीने अथवा एक बटा दो वर्ष है। पंक्ति तीन, आय बराबर है सौ गुणा दस गुणा एक बटा सौ बराबर है दस रुपए। आय बराबर है सौ गुणा दस गुणा एक बटा दो बटा सौ बराबर है पांच रुपए। हमने दस गुणा एक बटा दो इसलिए किया क्योंकि दर आधी हो जाती है।
पंक्ति चार, ए बराबर है सौ रुपये जमा दस रुपये बराबर है एक सौ दस रुपये। ए बराबर है सौ रुपये जमा पाँच रुपये बराबर है एक सौ पाँच रुपये। अब अगले छह महीने के लिए पी बराबर है एक सौ पाँच रुपये। पंक्ति पाँच, अतः आय बराबर है रुपये एक सौ पाँच गुणा दस गुणा एक बटा दो बटा सौ बराबर है पाँच दशमलव दो पाँच रुपये और ए बराबर है एक सौ पाँच रुपये जमा पाँच दशमलव दो पाँच रुपये बराबर है एक सौ दस दशमलव दो पाँच रुपये। अध्यापिका कहती है, क्या आपने देखा कि यदि ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित होता है तो हम ब्याज का अभिकलन दो बार करते हैं, इसलिए समय अवधि दुगुना हो जाती है और दर आधी कर दी जाती है। प्रयास कीजिए, निम्नलिखित में ब्याज संयोजन के लिए समय अवधि और दर ज्ञात कीजिए। एक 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 बटा दो वर्ष के लिए आठ प्रतिशत वार्षिक दर पर उधार ली गई एक राशि पर ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित किया जाता है। दो दो वर्ष के लिए चार प्रतिशत वार्षिक दर पर उधार ली गई एक राशि पर ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित किया जाता है। सोचिए, चर्चा कीजिए और लिखिए। एक राशि 16 प्रतिशत दर पर एक वर्ष के लिए उधार ली जाती है। यदि ब्याज प्रत्येक तीन महीने बाद संयोजित किया जाता है तो एक वर्ष में कितनी बार ब्याज देय होगा? उदाहरण बारह, यदि ब्याज का संयोजन अर्धवार्षिक होता है तो एक एक बटा दो वर्ष के लिए दस प्रतिशत वार्षिक दर पर उधार लिए गए बारह हजार रुपए के कर्ज का भुगतान करने के लिए कितनी राशि देनी पड़ेगी? पृष्ठ संख्या 140 हल। यहाँ पर एक सारणी बनी है। इस सारणी में दो स्तंभ हैं। पहला स्तंभ, प्रथम छह महीनों के लिए मूलधन बारह हजार रुपए। एक एक बटा दो वर्षों में तीन छमाही होती हैं, इसलिए ब्याज संयोजन तीन बार होना है। ब्याज की दर बराबर है दस प्रतिशत का आधा बराबर है पाँच प्रतिशत अर्धवार्षिक। ए बराबर है पी कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ की घात एन बराबर है बारह हजार रुपये कोष्ठक में एक जमा पाँच बटा सौ की घात तीन।
बराबर है बारह हज़ार रुपये गुणा इक्कीस बटा बीस गुणा इक्कीस बटा बीस गुणा इक्कीस बटा बीस बराबर है तेरह हज़ार आठ सौ इक्यानवे दशमलव पाँच शून्य रुपये। सारणी दो, प्रथम छह महीनों के लिए मूलधन बारह हज़ार रुपये। समय बराबर है छह महीने, बराबर है छह बटा बारह वर्ष, बराबर है एक बटा दो वर्ष। दर बराबर है दस प्रतिशत, आय बराबर है रुपये बारह हज़ार गुणा दस गुणा एक बटा दो बटा सौ बराबर है छह सौ रुपये। ए बराबर है पी जमा आय बराबर है बारह हज़ार रुपये जमा छह सौ रुपये बराबर है छब्बीस सौ रुपये। यह अगले छह महीने के लिए मूलधन है। आय बराबर है रुपये बारह हज़ार छह सौ गुणा दस गुणा एक बटा दो बटा सौ बराबर है छह सौ तीस रुपये। तीसरी अवधि का मूलधन बराबर है बारह हज़ार छह सौ रुपये जमा छह सौ तीस रुपये बराबर है तेरह हज़ार दो सौ तीस रुपये। आय बराबर है रुपये तेरह हज़ार दो सौ तीस गुणा दस गुणा एक बटा दो बटा सौ बराबर है छह सौ इकसठ जमा पाँच शून्य रुपये। ए बराबर है पी जमा आई बराबर है तेरह हज़ार दो सौ तीस रुपये जमा छह सौ इकसठ दशमलव पाँच शून्य रुपये बराबर है तेरह हज़ार आठ सौ इक्यानवे दशमलव पाँच शून्य रुपये। प्रयास कीजिए। निम्नलिखित के लिए भुगतान की जाने वाली राशि ज्ञात कीजिए। एक, चौबीस सौ रुपये पर पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज वार्षिक संयोजन करते हुए दो वर्ष के अंत में। दो, अठारह सौ रुपये पर आठ प्रतिशत वार्षिक दर से ब्याज तिमाही संयोजन करते हुए एक वर्ष के अंत में। उदाहरण तेरह, दस हज़ार रुपये की राशि का एक वर्ष और तीन महीने के लिए आठ, एक बटा दो प्रतिशत वार्षिक दर से निवेश करने पर चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए, जबकि ब्याज वार्षिक संयोजित होता है। हल, मयूरी ने सर्वप्रथम समय को वर्षों में परिवर्तित किया। एक वर्ष तीन महीने बराबर है एक, तीन बटा बारह वर्ष बराबर है एक एक बटा चार वर्ष। मयूरी ने ज्ञात सूत्र में मान रखने का प्रयत्न किया और ए बराबर है दस हज़ार रुपये कोष्ठक में एक जमा सत्रह बटा दो सौ की घात एक एक बटा चार प्राप्त किया।
पृष्ठ संख्या 141। वह परेशान थी। उसने अपने अध्यापक से पूछा कि वह भिन्न रूपी घात को कैसे ज्ञात करेगी। अध्यापक ने उसे निम्नलिखित संकेत दिया। पहले अवधि के एक पूरे हिस्से अर्थात एक वर्ष के लिए राशि ज्ञात कीजिए, तत्पश्चात इसे मूलधन के रूप में उपयोग करते हुए एक बटा चार वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। ए बराबर है दस हजार रुपये कोष्ठक में एक जमा सत्रह बटा दो सौ बराबर है दस हजार रुपये गुणा दो सौ सत्रह बटा दो सौ बराबर है दस हजार आठ सौ पचास रुपये। अब यह राशि अगले एक बटा चार वर्ष के लिए मूलधन का काम करेगी। हम दस हजार आठ सौ पचास रुपये का एक बटा चार वर्ष के लिए साधारण ब्याज ज्ञात करते हैं। साधारण ब्याज यानी एस I बराबर है रुपये दस हजार आठ सौ पचास गुणा एक बटा चार गुणा सत्रह बटा सौ गुणा दो बराबर है रुपये दस हजार आठ सौ पचास गुणा एक गुणा सत्रह बटा आठ सौ बराबर है रुपये दो सौ तीस दशमलव पाँच छः। प्रथम वर्ष का ब्याज बराबर है दस हजार आठ सौ पचास रुपये घटा दस हजार रुपये बराबर है आठ सौ पचास रुपये और अगले एक बटा चार वर्ष का ब्याज बराबर है दो सौ तीस दशमलव पाँच छः रुपये। इस प्रकार कुल चक्रवृद्धि ब्याज बराबर है साढ़े आठ सौ जमा दो सौ तीस दशमलव पाँच छः बराबर है एक हजार अस्सी दशमलव पाँच छः रुपये। आठ दशमलव नौ चक्रवृद्धि ब्याज के सूत्र के अनुप्रयोग। कुछ ऐसी स्थितियाँ हैं जहाँ हम चक्रवृद्धि ब्याज के कुल राशि ज्ञात करने के सूत्र का उपयोग कर सकते हैं। इनमें से कुछ निम्नलिखित हैं। एक, जन्म संख्या में वृद्धि अथवा ह्रास। दो, यदि बैक्टीरिया वृद्धि की दर ज्ञात है तो उनकी कुल वृद्धि ज्ञात करना। तीन, किसी वस्तु का मान ज्ञात करना यदि मध्यवर्ती वर्षों में इसके मूल्य में वृद्धि अथवा कमी होती है। उदाहरण चौदह, वर्ष उन्नीस सौ सत्तानवे के अंत में किसी शहर की जनसंख्या बीस हजार थी। इसमें पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से वृद्धि हुई। वर्ष 2000 के अंत में उस शहर की जनसंख्या ज्ञात कीजिए।
हल, प्रत्येक वर्ष जनसंख्या में पाँच प्रतिशत की वृद्धि होती है, इसलिए प्रत्येक नए वर्ष की नई जनसंख्या होती है। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि यह संयोजित रूप में बढ़ रही है। उन्नीस सौ अट्ठानवे के शुरू में जनसंख्या बराबर है बीस हज़ार। इसे हम प्रथम वर्ष के लिए मूलधन मानते हैं। पाँच प्रतिशत की दर से वृद्धि बराबर है पाँच बटा सौ गुणा बीस हज़ार बराबर है एक हज़ार। वर्ष उन्नीस सौ निन्यानवे की जनसंख्या बराबर है बीस हज़ार जमा एक हज़ार बराबर है इक्कीस हज़ार। इसे दूसरे वर्ष के लिए मूलधन मान लीजिए। पृष्ठ संख्या 142 पाँच प्रतिशत की दर से वृद्धि बराबर है पाँच बटा सौ गुणा इक्कीस हज़ार बराबर है एक हज़ार पचास। वर्ष दो हज़ार में जनसंख्या बराबर है इक्कीस हज़ार जमा एक हज़ार पचास बराबर है बाईस हज़ार पचास। इसे तीसरे वर्ष के लिए मूलधन समझ लीजिए। पाँच प्रतिशत की दर से वृद्धि बराबर है पाँच बटा सौ गुणा बाईस हज़ार पचास बराबर है एक हज़ार एक सौ दो दशमलव पाँच। वर्ष दो हज़ार के अंत में जनसंख्या बराबर है बाईस हज़ार पचास जमा एक हज़ार एक सौ दो दशमलव पाँच बराबर है तेईस हज़ार एक सौ बावन दशमलव पाँच। अथवा सूत्र की सहायता से वर्ष 2000 के अंत में जनसंख्या बराबर है 2000 कोष्ठक में एक जमा पाँच बटा सौ की घात तीन बराबर है बीस हज़ार गुणा इक्कीस बटा बीस गुणा इक्कीस बटा बीस गुणा इक्कीस बटा बीस बराबर है तेईस हज़ार एक सौ बावन दशमलव पाँच। इसलिए लगभग जनसंख्या बराबर है तेईस हज़ार एक सौ तिरपन। अरुणा ने पूछा, यदि जनसंख्या में कमी होती है तो क्या करना है? तब अध्यापक ने निम्नलिखित उदाहरण की चर्चा की। उदाहरण पंद्रह, एक टीवी इक्कीस हज़ार रुपये में खरीदा गया। एक वर्ष पश्चात टीवी के मूल्य में पाँच प्रतिशत अवमूल्य हो गया। अवमूल्यन का अर्थ है वस्तु के उपयोग और उम्र के कारण उसके मूल्य में कमी होना। एक वर्ष पश्चात टीवी का मूल्य ज्ञात कीजिए। हल, मूलधन बराबर है इक्कीस हज़ार रुपये। अवमूल्यन यानी कमी बराबर है प्रतिवर्ष इक्कीस हज़ार रुपये का पाँच प्रतिशत बराबर है रुपये इक्कीस हज़ार गुणा पाँच गुणा एक बटा सौ बराबर है एक हज़ार पचास रुपये। एक वर्ष के अंत में टीवी का मूल्य बराबर है इक्कीस हज़ार रुपये घटा एक हज़ार पचास रुपये बराबर है उन्नीस हज़ार नौ सौ पचास रुपये। विकल्पतः हम इसे निम्नलिखित विधि से सीधे प्राप्त कर सकते हैं। एक वर्ष के अंत में मूल्य बराबर है इक्कीस हजार रुपये, कोष्ठक में एक घटा पाँच बटा सौ, बराबर है इक्कीस हजार रुपये गुणा उन्नीस बटा बीस बराबर है उन्नीस हजार नौ सौ पचास रुपये। प्रयास कीजिए। एक, दस हजार पाँच सौ रुपये मूल्य की एक मशीन का पाँच प्रतिशत की दर से अवमूल्यन होता है। एक वर्ष पश्चात इसका मूल्य ज्ञात कीजिए। दो, एक शहर की वर्तमान जनसंख्या बारह लाख है। यदि वृद्धि की दर चार प्रतिशत है तो दो वर्ष पश्चात शहर की जनसंख्या ज्ञात कीजिए। प्रश्नावली आठ दशमलव तीन। एक, निम्नलिखित के लिए कुल राशि एवं चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात कीजिए। ए, दस हजार आठ सौ रुपये पर तीन वर्ष के लिए बारह एक बटा दो प्रतिशत वार्षिक दर से वार्षिक रूप से संयोजित करने पर। पृष्ठ संख्या एक सौ तिरतालीस। बी, अठारह हजार रुपये पर दो एक बटा दो वर्ष के लिए दस प्रतिशत वार्षिक दर से वार्षिक रूप से संयोजित करने पर। सी, बासठ हजार पाँच सौ रुपये पर एक एक बटा दो वर्ष के लिए आठ प्रतिशत वार्षिक दर से अर्धवार्षिक रूप से संयोजित करने पर। डी, आठ हजार रुपये पर एक वर्ष के लिए नौ प्रतिशत वार्षिक दर से अर्धवार्षिक रूप से संयोजित करने पर। आप सत्यापन करने के लिए साधारण ब्याज के सूत्र का उपयोग करते हुए एक के बाद दूसरे वर्ष के लिए परिकलन कर सकते हैं। ई, दस हजार रुपये पर एक वर्ष के लिए आठ प्रतिशत वार्षिक दर से अर्धवार्षिक रूप से संयोजित करने पर। दो, कमला ने एक स्कूटर खरीदने के लिए किसी बैंक से छब्बीस हजार चार सौ पंद्रह प्रतिशत वार्षिक दर से उधार लिए, जबकि ब्याज वार्षिक संयोजित होना है। दो वर्ष और चार महीने के अंत में उधार चुकता करने के लिए उसे कितनी राशि का भुगतान करना पड़ेगा? संकेत, ब्याज को वार्षिक संयोजित करते हुए पहले दो वर्ष के लिए ए ज्ञात कीजिए और दूसरे वर्ष की कुल राशि पर चार बटा बारह वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। तीन, फैबीना ने बारह हजार पाँच सौ रुपये तीन वर्ष के लिए बारह प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर उधार लिए और राधा ने उतनी ही राशि उतने ही समय के लिए दस प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार ली, जबकि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित होना है। किसे अधिक ब्याज का भुगतान करना है और कितना अधिक करना है?
चार, मैंने जमशेद से बारह हज़ार रुपये दो वर्ष के लिए छह प्रतिशत वार्षिक दर से साधारण ब्याज पर उधार लिए। यदि मैंने यह राशि छह प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज पर उधार ली हुई होती तो मुझे कितनी अतिरिक्त राशि का भुगतान करना पड़ता? पाँच, वासुदेवन ने बारह प्रतिशत वार्षिक दर पर साठ हज़ार रुपए का निवेश किया। यदि ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित होता है तो ज्ञात कीजिए कि वह एक, छह महीने के अंत में, दो, एक वर्ष के अंत में कुल कितनी राशि प्राप्त करेगा। छह, आरिफ ने एक बैंक से अस्सी हज़ार रुपए का कर्ज लिया। यदि ब्याज की दर दस प्रतिशत वार्षिक है तो एक एक बटा दो वर्ष पश्चात उसके द्वारा भुगतान की जाने वाली राशियों में अंतर ज्ञात कीजिए। यदि ब्याज एक वार्षिक संयोजित होता है, दो अर्धवार्षिक संयोजित होता है। सात, मारिया ने किसी व्यापार में आठ हज़ार रुपए का निवेश किया, उसे पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज का भुगतान किया जाएगा। यदि ब्याज वार्षिक रूप से संयोजित होता है तो एक, दो वर्ष के अंत में उसके नाम से जमा की गई राशि ज्ञात कीजिए। दो, तीसरे वर्ष का ब्याज ज्ञात कीजिए। आठ, दस हज़ार रुपए पर एक एक बटा दो वर्ष के लिए दस प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज और कुल राशि ज्ञात कीजिए, जबकि ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित होना है। क्या यह ब्याज उस ब्याज से अधिक होगा जो उसे वार्षिक रूप से संयोजित करने पर प्राप्त होगा? पृष्ठ संख्या 144 नौ। यदि राम चार हज़ार छियानवे रुपए अट्ठारह महीने के लिए बारह एक बटा दो प्रतिशत वार्षिक दर पर उधार देता है और ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित होता है तो ज्ञात कीजिए कि राम कुल कितनी राशि प्राप्त करेगा। दस, पाँच प्रतिशत वार्षिक दर से बढ़ते हुए वर्ष 2003 के अंत में एक स्थान की जनसंख्या चौवन हज़ार हो गई। निम्नलिखित को ज्ञात कीजिए। एक, वर्ष 2001 में जनसंख्या। दो, वर्ष 2005 में कितनी जनसंख्या होगी? ग्यारह, एक प्रयोगशाला में किसी निश्चित प्रयोग में बैक्टीरिया की संख्या दो दशमलव पाँच प्रतिशत प्रति घंटे की दर से बढ़ रही है। यदि प्रयोग के शुरू में बैक्टीरिया की संख्या पाँच लाख छह हज़ार थी तो दो घंटे के अंत में बैक्टीरिया की संख्या ज्ञात कीजिए।
बारह, एक स्कूटर बयालीस हज़ार में खरीदा गया। आठ प्रतिशत वार्षिक दर से इसके मूल्य का अवमूल्यन हो गया। एक वर्ष के बाद स्कूटर का मूल्य ज्ञात कीजिए। हमने क्या चर्चा की? एक, अंकित मूल्य पर दी गई छूट बट्टा कहलाती है। बट्टा बराबर है अंकित मूल्य घटा विक्रय मूल्य। दो, यदि बट्टा प्रतिशत दिया हुआ है तो बट्टे का परिकलन किया जा सकता है। बट्टा बराबर है अंकित मूल्य का बट्टा प्रतिशत। तीन, किसी वस्तु को खरीदने के बाद उस पर किए गए अतिरिक्त खर्चे क्रय मूल्य में शामिल कर लिए जाते हैं और ये खर्चे ऊपरी खर्चे कहलाते हैं। क्रय मूल्य बराबर है खरीद मूल्य जमा ऊपरी खर्चे। चार, किसी वस्तु को बेचने पर सरकार द्वारा बिक्री कर लिया जाता है और इसे बिल की राशि में जोड़ दिया जाता है। बिक्री कर बराबर है बिल राशि का कर प्रतिशत। पाँच, जीएसटी माल और सेवा कर का संक्षिप्त रूप है। यह कर माल की आपूर्ति या सेवा या दोनों पर लगाया जाता है। छह, पिछले वर्ष की कुल राशि कोष्ठक में ए बराबर है पी जमा आई पर परिकलित किया गया ब्याज चक्रवृद्धि ब्याज कहलाता है। सात, एक, जब ब्याज वार्षिक संयोजित होता है तो कुल राशि ए बराबर है पी कोष्ठक में एक जमा आर बटा सौ की घात एन, जहाँ पी मूलधन, आर ब्याज की दर और एन समय है। दो, जब ब्याज अर्धवार्षिक संयोजित होता है तो कुल राशि बराबर है पी कोष्ठक में एक जमा आर बटा दो सौ की घात दो एन, जहाँ आर बटा दो ब्याज की अर्धवार्षिक दर दो एन बराबर है छमाहियों यानी अर्धवर्षों की संख्या। यह अध्याय यहीं समाप्त होता है। अभी आप सुन रहे थे कक्षा आठ की गणित की ध्वनि पुस्तक का पाठ। वाचन स्वर आकाश आहूजा, तकनीकी समन्वयक बटलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक शानू मुक्सीम, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.